मोदी जी कहने लग गए कि वो एक बहुत बड़े तपस्वी हैं और 50 सालों की उनकी तपस्या की उन्होंने, और 5 सालों में तपस्या द्वारा ही आपके लिए कितने बड़े-बड़े काम किए हैं। लेकिन बहनों और भाइयों, तपस्या अहंकार को तोड़ती है, तपस्या क्रोध और नफरत का विनाश करती है। इनकी तपस्या ने अहंकार नहीं तोड़ी है, तोड़ा है। आज इस सरकार का अहंकार इतना बढ़ चुका है कि आपके बीच आने का एक ही माध्यम है, वो सिर्फ इस तरह से बड़ी-बड़ी मीटिंगों में आपको भाषण देने आते हैं, लेकिन अपने ही क्षेत्र वाराणसी में, अपने ही संसदीय क्षेत्र में 5 सालों के अंदर उन्हें 5 मिनट का समय नहीं मिला कि वो एक भी गरीब के घर, एक भी किसान के घर जाएं और उनसे ये पूछे कि आपका हालचाल क्या है, आप कैसे जी रहे हैं, कि मेरा इतना बड़ा शासन है, मैं इतना शक्तिशाली हूं, बताइए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं, आपकी समस्याओं को दूर करने के लिए कौन सी तपस्या कर सकता हूं। ये तो आपसे कभी नहीं पूछा इन्होंने, सिर्फ आकर आपको बड़े-बड़े भाषण दिए हैं। तप करने वाले इंसान दर्दमंदों के दर्द पर अपनी सत्ता की इमारत नहीं बनाते। तप करने वाले इंसान आदिवासी बहन भाइयों की तपस्या का मजाक नहीं उड़ा सकते। भूमि अधिकरण का कानून इन्होंने नष्ट किया है। असलियत ये है कि कांग्रेस पार्टी भूमि अधिकरण का कानून लाई और इनके शासनकाल में उस भूमि अधिकरण कानून को तोड़ा गया। सांसद में लाए, जब सांसद में कांग्रेस पार्टी और दूसरे विपक्षी दलों ने इनको रोका, तब उन्होंने अपने प्रदेश के सीएम को फोन किया और हर प्रदेश में जहां भाजपा का शासन है वहां भूमि अधिकरण कानून को तोड़ा।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे Hindustan Ki Aawaz यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियो का लेटेस्ट अपडेट मिल सके, जो कि बिल्कुल मुफ्त है।